नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर के। जी हाँ, मक्खी हो या मच्छर, चींटी हो या कॉकरोच, ये आपके घर में कभी नहीं आएंगे। जी हाँ, बस कुछ उपाय करने होंगे। सबसे पहले कॉकरोच, खाली कॉलिन स्प्रे की बोतल में नहाने वाली साबुन का घोल भर लें। कॉकरोच दिखने पर उनके ऊपर इसका स्प्रे कर दें। साबुन का यह घोल कॉकरोच को मार देता है। रात के समय सोने से पहले वॉश बेसन इत्यादि के पाइप के पास इस घोल का अच्छी मात्रा में स्प्रे कर देना चाहिए। ऐसा करने से कॉकरोच नाली के रास्ते घर में अंदर नहीं घुस पाते हैं। चींटी चींटी अगर घर में एक जगह बना लेती है तो जगह जगह से निकलने लगती है। चींटी के रास्ते बंद करने का सबसे अच्छा उपाय है कि उनके निकलने की जगह पर एक दो स्लाइस कड़वे खीरे के रख दें। कड़वे खीरे की महक से चींटी दूर भागती है और जब उनके निकलने की जगह पर ही यह स्लाइस रखा होगा तो वे निकलेंगी ही नहीं। चींटियों के बिल के मुहाने पर लौंग फंसा कर रख देने से चींटियां उस रास्ते का प्रयोग करना ही बंद कर देती हैं। इसके अलावा मक्खियाँ, घर में उड़ने वाली मक्खियों से मुक्ति पाने के लिए नींबू का इस्तेमाल करना चाहिए। नींबू मक्खियों को दूर करने का बहुत कारगर उपाय है। घर में पोछा लगाते समय पानी में दो से तीन नींबू का रस निचोड़ देना चाहिए। नींबू की महक से कई घंटे तक मक्खियां दूर रहती हैं और घर में ताजगी का भी एहसास होता रहता है। मच्छर मच्छर भगाने के लिए कमरे में नीम के तेल का दीपक सावधानी के साथ जलाएं। इसके अलावा ऑल आउट की खाली बोतल में नीम का तेल भरकर मशीन में लगाकर प्रयोग किया जा सकता है, जो कि पूरी तरह से सुरक्षित है। घरेलू कीटों के इन्फेक्शन से बचाव, घर से सभी तरह के इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए आम की सूखी टहनी पर कपूर और हल्दी पाउडर डालकर सुलगाना चाहिए। इस दौरान छोटे बच्चों को ध्यान से आग से दूर रखना चाहिए। यह प्रयोग किसी बड़े के द्वारा ही किया जाना चाहिए। लगभग 12 इंच लंबी टहनी को जलाना पर्याप्त होता है। जी हाँ, इन प्रयोगों के सहारे आप अपने घर से मक्खियों, चींटियों, काकरोचों को दूर रख सकते हैं। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।